तेलंगाना ने अपने द्रिड निश्चई मुख्यमंत्री श्रीके चंदरशेकर राव के नितरित्व में सभी क्षेत्रों में अभूत पूर्व विकास और बदलाव देखा है और ऐसी ही विकास की एक प्रिरना दायक कहानी है तेलंगाना के स्वास्त क्षेत्र की स्वास्त के क्षेत्र में भारत के सबसे वंचित राज्य होने से लेकर राष्टिय मंच पर सबसे उतकृष्ट राज्य बनने तक तेलंगाना ने या खंडनी उपलब्धी हासिल की है मात्र नौ वर्षों में 2014 में अपने निर्मान के समय से ही तेलंगाना की प्राथ्मिक्ता और लक्ष तेजी से अपने स्वास्त क्षेत्र और उससे जुड़े करमचारियों को बढ़ाना था और इसके लिए ना सिर्फ नए अस्पतालों को बढ़ाया बलकि बढ़ती हुई जनसंक्या तक पहुँच जने के लिए वर्तमान में मौजूद अस्पतालों की किशमता और कारे कुशलता में भी इजाफा किया गया है। कारे करम चलाए गए हैं। गरीवों तक अच्छी स्वास्त सेवाएं पहुचाने के लिए बस्ती दवाखानों का निर्मान किया गया है। जहां मुफ्त दवाएं, चिकिच्सिय सलाह, विशेश सेवाएं, जांच और टेली मेडिसन सेवाएं उपलब्ध कराई जाती है। आरोग्य महिला अपनी तरह की पहली केवल महिलाओं के लिए महिला क्लिनेक्स थापित किये गए हैं, ताकि स्वास्त सेवाएं महिला जन संख्या तक बहतर और आसान तरीके से पहुचाई जाती है। आम जन को मुफ्त डाइग्नॉस्टिक सेवाएं देने के लिए विशेश पहल करके टी डाइग्नॉस्टिक्स उत्कृष्ट दर्जे के डाइग्नॉस्टिक सेवा केंद्र शुरू किये गए। अंधापन मुक्त तेलंगाना के लक्षे को पाने हेतु, कंटी विलुगू, विश्व का सबसे बड़ा आँख जांच कारिक्रम शुरू किया गया। तेलंगाना ने अपनी महिला और शिशु केंद्रित विशेश कारिक्रमों जैसे की KCR किट, आरोग्य लक्ष्मी, KCR पोशन किट्स, बला मुरुथम, मेड वाइफरी इनिशेटिव, अम्मा वोडी, मातरित्व एवं बाल स्वास ब्लॉक्स, विशेश नवजाद देखभाल यूनिक्स, आदी के माध्यम से स्वस्त, सुरक्षित गर्भावस्ता और नवजात का जीवित रहना सुनिश्चित किया है, जिससे की पूरे राज्ये में मातरित्व मृत्यु दर और शिशु मृत्यु दर में गिरावट आई है, और सरकारी अस्पतालों में प्रसव संख्या बड़ी है दोर दर्शी मुख्यमंत्री, श्री केच अंदरशेकर राव के इन क्रांती कारिये स्वास्त देखभाल कारेक्रमों और स्कीम्स के उत्साव वर्दत परिनामों के चलते, ये पूरे देश के अनुकरन करने हेतू सफल मॉडल है